भारत में हुए G20 सम्मिलन को लेकर दुनिया भर में उसकी तारिफ हो रही है तारिफ करने वालों की लिस्ट में अमेरिका भी शामिल है हाल ही में अमेरिकी विदेश मंत्राले ने पत्रकार परिसत के दौरान क्या बयान जारे किया अमरीका ने दिल्ली में हुई G20 शिखर सम्मिलन के लिए भारत की तारिफ की है अमरीका ने G20 आउजन को सफल कराद दिया है सम्मिलन में हिस्ता लेने के लिए अमरीका की रास्टरपती जू बाइडन फ्रांस की रास्टरपती इमान्यूल मैक्रों ब्रीटिन की प्रधान मंतरी रिशी सिनक जैसे नेता दिल्ली पहुँचे थे G20 में ग्लोबल मुद्दो पर सभी नेताओं ने चर्चा की अमरीकी विदेश मंत्राले के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने प्रेस ब्रीफिंग में G20 को लेकर बात की उन्होंने कहा हम पूरी तरह से मानते हैं कि ये सफल रहा G20 एक बड़ा संगठन है रूस G20 का सदसे है चीन G20 का सदश्य देश है दरसल विदेश मंत्राले के प्रवक्ता से पूछा गया था कि क्या वो मानते है कि भारत में आउजित हुआ G20 शिखर सम्मेलन सफल रहा इस सवाल के जवाब में उन्होंने भारत की सराना करते हुए ये बात कही प्रवक्ता ने कहा कि दिल्ली घोशना पत्र में कहा गया किक्षेत्रिय अखंडता और संप्रभुता जैसे सिधान्तों का उलंगन नहीं किया जाएगा G20 शिखर सम्मेलन में दिल्ली घोशना पत्र को सबसे हैं माना जा रहा है क्योंकि रूस की आलोचना किये बिना सभी देशों को इसकी जर्ये साथ लाने में भारत काम्याब रहा है बिरुर रपोर्ट जीएस